नमस्कार, आप देख रहे हैं News Zara Hatke.
महाराष्ट्र में हुए सत्ता के बड़े उलटफेर और ठाकरे परिवार से शिवसेना का छिन जाने का मामला अब Supreme Court में है। लेकिन Supreme Court की तल्ख टिप्पणियों ने न सिर्फ महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री शिंदे की भूमिका पर सवाल उठाया है, बल्कि तत्कालीन राज्यपाल कोश्यारी की भूमिका को भी संदिग्ध बता दिया है। Supreme Court द्वारा उठाए गए सवाल से यही जाहिर हो रहा है कि उस वक्त राज्यपाल की भूमिका संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति की नहीं, बल्कि एक पार्टी कार्यकर्ता के रूप में थी। देखिए क्या थे Supreme Court द्वारा उठाए गए सवाल। क्या महाराष्ट्र में सत्ता के अलट-पलट वाले संकट के बीच राज्यपाल ने अपनी शक्तियों का सही से उपयोग नहीं किया? क्या महाराष्ट्र में सत्ता के सबसे बड़े सियासी संकट के दौरान राज्यपाल की भूमिका चिंतनीय रही? क्या महाराष्ट्र में सत्ता के उलट-पलट के दौरान राज्यपाल ने विश्वास मत साबित करने को कहकर गलत किया था? Supreme Court के द्वारा उठाए गए ये सवाल राज्यपाल की संपूर्ण भूमिका को संदेह के घेरे में ला रहे हैं। Supreme Court के पांच जजों की संविधान पीठ की ओर से कहा गया कि किसी सरकार को गिराने में राज्यपाल स्वेच्छा से सहयोगी नहीं हो सकते। राज्यपाल को विश्वास मत बुलाने से पहले खुद से पूछना था कि तीन साल तक सरकार में साथ रहे विधायक अब क्यों अलग हो रहे हैं। अदालत ने कहा, राज्यपाल ने कैसे अंदाजा लगाया कि आगे क्या होने वाला है? राज्यपाल सिर्फ इसलिए विश्वास मत साबित करने को नहीं कह सकते क्योंकि किसी पार्टी के अंदर मतभेद है। पीठ ने कहा, जब तक गठबंधन में संख्या समान है, राज्यपाल का वहां कोई काम नहीं बनता है। सीजेआई ने कहा कि राज्यपाल को किसी खास परिणामों को प्रभावित करने के लिए अपने कार्यकाल का इस्तेमाल नहीं होने देना चाहिए। इसके अलावा सीजेआई ने कहा कि विपक्ष के नेता द्वारा लिखा गया पत्र बेमतलब है, क्योंकि अक्सर सत्ताधारी सरकार की आलोचना करते हैं, उसी पर निर्भर रहकर राज्यपाल के लिए कार्रवाई करने का कोई आधार नहीं है। निर्दलीय विधायक की सुरक्षा पर कथित खतरे को लेकर लिखा गया पत्र संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत रिपोर्ट नहीं किया गया है। सीजेआई ने कहा कि यह विश्वास मत बुलाने का एक बेमतलब आधार भी बन जाता है। सीजेआई ने कहा कि विधायकों को धमकाया जाना कानून व्यवस्था का मामला है। न्यायमूर्ति कोहली ने टिप्पणी की कि विधायक केवल अपनी सुरक्षा का आश्वासन चाहते थे, इसलिए मुख्यमंत्री के विश्वास खोने से कोई लेना देना नहीं था। सीजेआई ने कहा कि यह राज्यपाल को कार्रवाई करने का कोई आधार प्रस्तुत नहीं करता। मतलब Supreme Court ने महाराष्ट्र के सत्ता परिवर्तन की पूरी घटना को संदेह के घेरे में रख दिया है। आप देख रहे हैं News Zara Hatke. इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।